गाइस, क्या आप भी बजाज फिनसर्व यूजर हैं? आपके पास Bajaj Emi card है, आप अपने Bajaj Emi card को अभी तक यूज नहीं कर पा रहे थे ऑनलाइन, आपके लिए है गुड न्यूज। जी हाँ गाइस, आपको पता होगा Bajaj Emi card बंद हो चुका था, आप बजाज फिनसर्व के emi card से ऑनलाइन शॉपिंग नहीं कर पा रहे थे, अपनी लिमिट नहीं बढ़ा पा रहे थे, नया कार्ड बना नहीं पा रहे थे। तो गाइस गुड न्यूज ये है कि बजाज फिनसर्व की ये जो सर्विस है जहां पर आप Bajaj Emi card बना सकते थे और Bajaj emi card को ऑनलाइन शॉपिंग करने के लिए इस्तेमाल कर सकते थे, ये अब स्टार्ट हो चुका है। लाइव प्रूफ के साथ आपको आज मैं यहाँ पर एक Bajaj EMI card apply करके दिखाऊंगा। ऑनलाइन आप इसको यूज कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे ये आपको लाइव प्रूफ के साथ बताऊंगा। वीडियो में बने रहना गाइस, वीडियो अच्छी लगे बस लाइक करके जाना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। मैं सबसे पहले करता हूं अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट जो हो चुकी है। और गाइस अभी आप देखिए स्क्रीन पर मैं अभी अपने बजाज फिनसर्व के emi card पेज पर हूं और आप यहां पर देखिए मेरे जो कार्ड है इसकी जो लिमिट है वो है नब्बे हजार रुपए। और यहां पर देखिए क्या लिखा है, our service like a limit update, यानी हमारी जो सर्विस थी बजाज फिनसर्व यहां पर बोल रहा है, चाहे आप अपना बजाज फिनसर्व के एप्लीकेशन ओपन करके emi card में जाकर देख सकते हैं, वहां पर क्या लिखा है कि भाई हमारी जो सर्विस थी, ठीक है, जिसमें हम लिमिट अपडेट करते थे, ट्रांजेक्शन होती थी उसको, या फिर जो है नया कार्ड बनाते थे, उसको हम अगले सात दिन में दोबारा से शुरू करने जा रहे हैं। यानी गाइस आप ऑनलाइन अगर शॉपिंग करना चाहते हैं Bajaj Emi card से और आपके पास Bajaj Emi card है तो भाई आप पांच से छह दिन यानी सात आठ दिन रुक जाओ, आप ऑनलाइन यूज कर पाएंगे अपने emi card को शॉपिंग करने के लिए। अभी तो आप फिलहाल ऑफलाइन यूज कर सकते हैं बजाज फिनसर्व के जो पार्टनर स्टोर वहां पर जाकर, लेकिन ऑनलाइन भी जल्दी आप यूज करना स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पर लिखा है, और चाहे तो आप अपना पेज खोलकर देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा है सात दिन के अंदर रिज्यूम हो जाएगी, दोबारा से स्टार्ट हो जाएगी। नया कार्ड आप अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, नया कार्ड आप अभी से अप्लाई कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं चलिए आपको बताता हूं लाइव प्रूफ के साथ में। तो गाइस कार्ड को अप्लाई करने से पहले आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जान लीजिए, जानना जरूरी है आपके लिए, क्योंकि बहुत ऐसे मेरे भाई जो अप्लाई करते हैं कार्ड को रिजेक्ट हो जाता है। क्यों होता है चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जानना आपके लिए जरूरी है गाइस 2024 में कैसे आप Bajaj EMI card apply कर सकते हैं। ये नई तरीके से स्टार्टअप हो चुका है, जल्दी से अप्लाई कर लो, सबको मिल रहा है अप्रूवल। यहाँ पर एक को मिला है अप्रूवल, मैंने दिखाया आपको लाइव प्रूफ के साथ में इस वीडियो के अंदर। वीडियो बनाना इसकी बिल्कुल मत करना, और हाँ वीडियो छोड़कर जाना मत, क्योंकि आपको ई मैंडेट भी करना होगा, ई मैंडेट करने के बाद एक्टिवेट भी करना होगा, सब कुछ आपको इसी वीडियो के अंदर पता चलने वाला। वीडियो बने ना गाइस। तो फिलहाल देखिए गाइस, आप बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। आपकी जो उम्र है ना, सबसे इंपॉर्टेंट बात, कम से कम 21 साल होनी चाहिए, मैक्सिमम पैंसठ साल होनी चाहिए, ठीक है। 21 साल कम से कम उम्र और मैक्सिमम पैंसठ साल उम्र होनी चाहिए। ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि बहुत मेरे भाई जो अट्ठारह उन्नीस बीस साल की उम्र में अप्लाई करते हैं उनका रिजेक्ट होता है। तो 21 साल से कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात, आप जो आपके पास एक रेगुलर मंथली सोर्स इनकम आनी चाहिए, ठीक है, यहां पर लिख रखा है साफ साफ। एक और बात, ये जो कंपनी है बजाज फिनसर्व, कम क्रेडिट स्कोर के ऊपर भी आपको कार्ड के लिए ऑफर कर सकते हैं। कम मतलब 720, देख सकते हैं स्क्रीन पर क्रेडिट स्कोर 720 या उससे ज्यादा अगर आपका है तो आप एलिजिबल हो जाते हैं बजाज emi card के लिए, ठीक है। और रही बात डॉक्यूमेंट्स की, जो डॉक्यूमेंट्स आपको यहां पर देने हैं वो है only PAN card, Aadhaar card से केवाईसी करनी है, ओनली नंबर देना है, फोटो अपलोड नहीं करनी है, एड्रेस प्रूफ आपको यहाँ पर जो है आधार कार्ड दे सकते हैं यहाँ पर, और उसके बाद bank account detail e mandate करने के लिए आपके पास होनी चाहिए, यानी एक बैंक अकाउंट आपके पास, उसका डेबिट कार्ड, दूसरा आधार कार्ड और पैन कार्ड, ये आपके पास होना चाहिए। और अगर आपके पास ये है तो आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है और सबसे पहले आपको डालना है यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। और गाइस देखिए यहाँ पर एक और अपडेट आई है। पहले यहाँ पर लिमिट मिलती थी कम, अभी यहाँ पर लिमिट बढ़ाकर उसको कर दिया है भाई पूरे 3 लाख रुपए। जी हाँ गाइस, 3 लाख रुपए तक की लिमिट अब आपको बजाज emi card के अंदर मिलती है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, यहाँ पर बोल रहे हैं कि आपको 3 लाख रुपए तक की लिमिट मिल सकती है, डिपेंड करता है आपके एलिजिबिलिटी के ऊपर, पर मैक्सिमम 3 लाख रुपए तक की लिमिट आपको यहाँ पर मिल सकती है, ठीक है, जिसको आप ऑनलाइन शॉपिंग करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। आपको सिंपल सा काम करना है यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर डालना है। जैसे आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डालनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर आपका फुल नाम डालना है। अब देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर बहुत कंफ्यूजन होती है मेरे भाइयों को, जिनका सिंगल नाम होता है, फॉर एग्जाम्पल इमरान या फिर नईम, ठीक है, वो क्या करते हैं यहाँ पर अपने नाम डालते हैं, आगे नहीं बढ़ पाते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि सिंगल नेम है, यहाँ पर फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डालना जरूरी होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या करें, अपने नाम को डबल मत करें, क्योंकि जब भी यहाँ पर ये एक्सेप्ट नहीं होगा। आपको क्या करना है, आपके नाम के सामने आपके फादर का नाम आपको यहाँ पर डालना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं ये सिंगल नेम है, इन्होंने अपने फादर का नाम और अपना खुद का नाम यहाँ पर डाल दिया और आगे बढ़े, टोटल उसके बाद आगे बढ़ गए। उसके बाद गाइस यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है, पैन कार्ड का नंबर आपको डालना है, आपका एरिया पिन कोड डालना है यहाँ पर, ठीक है। मेल फीमेल और सेल्फ एम्प्लॉयड सैलरी जो भी है आपको चूज करना है, आगे बढ़ना है, तुरंत आपको मिलेगी लिमिट। जैसे कि मिली है इनको, इनको लिमिट मिली है गाइस चालीस हजार रुपए की, देख सकते हैं स्क्रीन पर चालीस हजार रुपए की लिमिट यहाँ पर मिली है। अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना नहीं आता, इस वीडियो पर मैं आपको लास्ट में बता दूंगा कैसे आप ऑफलाइन इस कार्ड को बना सकते हैं, ठीक है। No Cost EMI पर यानी जीरो परसेंट इंटरेस्ट पे आप कोई प्रोडक्ट खरीद सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन जाकर, या तो ऑफलाइन जाइए या फिर ऑनलाइन फ्लिपकार्ट अमेजोन पे जाकर भी आप शॉपिंग कर सकते हैं बजाज emi card को यूज करके, ठीक है। तो यहाँ पर चालीस हजार रुपए की लिमिट मिली है। यहाँ पर ऑटोमेटिकली इन्होंने केवाईसी इसकी उठा ली है, देख सकते हैं मोबाइल नंबर एड्रेस ऑटोमेटिकली आ चुका है। कंफर्म पे क्लिक करना है, आपको भी कंफर्म पे क्लिक करना है। जैसे आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पर फीस देनी होगी भाई पांच सौ निन्यानवे, ठीक है। पांच सौ निन्यानवे कैसे है, पांच सौ तीस रुपए तो कार्ड फीस है, उनहत्तर रुपए कन्वेंस फीस है, टोटल पांच सौ निन्यानवे रुपए आपको यहाँ पर पे करने होंगे। और अभी आप केवल जो इस कार्ड को यूज कर सकते हैं ईएमआई नेटवर्क पार्टनर स्टोर पे कर सकते हैं, ठीक है। अभी बजाज मॉल और ई कॉमर्स पर बंद है। सात दिन का टाइम मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था, सात दिन का टाइम यहाँ पर दिया है कि भाई सात दिन के बाद हमारी जो ये जो सर्विस है ये स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो आप सात दिन का इंतजार करें, ऑनलाइन भी आप इसको यूज कर पाएंगे। आप अभी आप इसको कार्ड को बना लीजिए, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर लिखा भी है, मैं, मैं आपको दोबारा से दिखा रहा हूँ।
ठीक है। और पाँच सौ निन्यानवे की फीस आप यहाँ पर दे, यहाँ पर कुछ प्रोमो कोड भी है वो लगा सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर नीचे लगा रहा हूँ कैशबैक का इंस्टामानिया। अगर मैं फीस पेमेंट करूंगा यहाँ पर तो मुझे यहाँ पर सौ रुपए तक का कैशबैक मिल सकता है मेरी फीस में से, तो मैं यहाँ पर ये वाला अप्लाई कर लूंगा। बाकी आपकी मर्जी, आप कोई भी जॉब के लिए कूपन होगा वो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ गाइस, वीडियो बने ना गाइस, वीडियो छोड़कर जाना मत, क्योंकि अभी आपको यहाँ पर ई मैंडेट भी करना होगा, अपने कार्ड को एक्टिवेट भी करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो है अपनी फीस तीन तरीके से दे सकते हैं। पहला है यूपीआई, जो सबसे आसान है, मैं यूपीआई रिकमेंड करूंगा आपको, ठीक है। उसके बाद है नेट बैंकिंग है, उसके बाद डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, आपकी मर्जी है, चाहे जैसे मर्जी आए आप यहाँ पर फीस का पेमेंट कर दीजिए। तो मैं करूंगा यहाँ पर यूपीआई द्वारा, क्योंकि यूपीआई सब सबसे आसान होती है। आपको सिंपल सा काम करना है, यूपीआई द्वारा पेमेंट कर देना है। अभी देख सकते हैं स्क्रीन पर मेरा पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है पांच सौ निन्यानवे रुपए का। और अभी देखिए गाइस, यहाँ पर अभी हमारा जो कार्ड है इसको हमें जो है अभी एक्टिवेट करना होगा। एक्टिवेट करने के लिए हमें क्या करना होगा, अभी ई मैंडेट करनी होगी, जिसके लिए आपको आपको बैंक अकाउंट की जरूरत पड़ने वाली है। बैंक अकाउंट अपने पास रख लो, आपका नंबर, बैंक अकाउंट का नंबर आपको यहाँ पर चाहिएगा, ठीक है। अभी और जो है अपने कार्ड को जो है एक्टिवेट करने के लिए, तो यहाँ पर देखिए गाइस, ये मेरा जो बैंक की आईएफएससी कोड ही ऑटोमेटिकली उठा ली, यहाँ पर नाम आ चुका है। अभी यहाँ पर अकाउंट नंबर डालना है, saving account current account choose करना है, ओटीपी आएगा ओटीपी डालना है, सबमिट करना है और आपका ई मैंडेट सक्सेसफुली हो जाएगा। किसी किसी बैंक में डेबिट कार्ड की जरूरत पड़ती है, यहाँ पर डेबिट कार्ड इन्होंने नहीं मांगा, ओनली बैंक अकाउंट डिटेल से ही काम चल गया। आपको यहाँ पर हो सकता है डेबिट कार्ड देना पड़े, ठीक है। तो अपना डेबिट कार्ड भी अपने पास रख लेना। अभी देख सकते हैं हमारा कार्ड यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुका है एक्टिवेट। हम इस कार्ड को अब यूज कर सकते हैं ऑफलाइन स्टोर पर जाकर, ठीक है, फिलहाल अभी। और ये जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ उस दिन की बात कर रहा हूँ, हो सकता है आप एक महीने बाद दो महीने बाद वीडियो बना रहे हैं तो आप इसको ऑनलाइन भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद आप अपने कार्ड को कहां पर मैनेज कर पाएंगे, आपको जाना है प्ले स्टोर में, बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, ओपन करनी है। सबसे ऊपर आपको कॉर्नर पे Bajaj EMI card दिखाई देगा, उस पर क्लिक करना है, डेट ऑफ बर्थ डाल देना और आपको यहाँ पर आपका कार्ड दिखाई देगा। ये किसी और कार्ड दिखा रहा हूँ जिसकी लिमिट पचास हजार रुपए की है, ये उसका कार्ड नहीं जिसका मैंने आपको अप्लाई करके दिखाया, ठीक है। इस तरीके से आप मैनेज कर पाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि भाई सात दिन के बाद हमारी जो ट्रांजेक्शन है ये जो है सब कुछ एक्टिवेट हो जाएगी, स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अब बात ये आती है गाइस, कैसे आप अपने Bajaj Emi card को ऑफलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस देखिए, अगर आप ऑनलाइन अप्लाई नहीं करना चाहते हैं Bajaj Emi card को, आपको नहीं आता है, तो सबसे आसान तरीका है कि आप अपने जो नियरेस्ट स्टोर पर जाइए, बजाज के जो पार्टनर स्टोर होते हैं आपके शहर के अंदर, वहां पर जाइए। वहां पर जाकर आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट ले सकते हैं, अपने एक अपना नया मोबाइल फोन ले सकते हैं। वहां पर जाकर आपको सिर्फ एक काम करना है, जो भी प्रोडक्ट आप ले रहे हैं वहां पर बैठे बजाज फिनसर्व के जो जो एम्प्लॉय है उनको बोलना कि भाई हमें फाइनेंस कर दो बजाज से, ये प्रोडक्ट जो भी हम लेना चाहते हैं, और वो आपको फाइनेंस कर देंगे और आपका Bajaj Emi card भी आपको बना कर दे देंगे। वहां पर भी आपको फीस देनी होगी छह सात सौ रुपए, या फिर आप बाद में भी दे सकते हैं ई मैंडेट करते वक्त, तो वो आपकी मर्जी है, ठीक है। तो गाइस ऑफलाइन अप्लाई करने का तरीका यही है, आपको बजाज के नियरेस्ट स्टोर पर जाना है, वहां पर जाकर कार्ड बना लेना है। ये वीडियो अच्छी लगे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए गाइस मिलते हैं कल एक वीडियो के साथ में, आज के लिए बस इतना ही।